चलिए डिस्कस करते हैं topic control and management of air pollution. जब हम बात करते हैं control and management of air pollution की, तो हमें दो चीज़ों का ध्यान रखते हैं। एक तो क्या है कि जो पोल्यूटेंट रिलीज़ होते हैं सोर्स से, तो उनको सोर्स लेवल पे ही उनको कंट्रोल करते हैं या उनकी मैनेजमेंट करते हैं। और अगर वो रिलीज़ हो जाते हैं एटमॉस्फेयर में, तो उनको हम क्या करते हैं, फिर एटमॉस्फेयर में कुछ मेथड्स के थ्रू जो है उनको कंट्रोल और मैनेजमेंट करते हैं। तो ये कुछ मेथड्स दिए गए हैं जो कि मोस्ट इफेक्टिव होते हैं डील करने के लिए Air Pollution को। तो इसमें एक है सोर्स करेक्टिंग मेथड्स, कि जो सोर्स जहाँ से एयर पोल्यूटेंट रिलीज़ हो रहे हैं उनको करेक्शन कर करके हम जो है ये Air Pollution को कंट्रोल करते हैं। दूसरा पोल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट्स यूज़ करके जो है हम कंट्रोल करते हैं पोल्यूशन, Air Pollution को। Diffusion of pollutants in air, air में जो है पोल्यूटेंट्स को डिफ्यूज़ करके भी हम क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं। इसके अलावा प्लांटेशन करके, वेजिटेशन के थ्रू भी हम Air Pollution को कंट्रोल करते हैं। एक जोनिंग मेथड होता है, उसके थ्रू भी हम क्या करते हैं, Air Pollution कंट्रोल करते हैं। और कुछ other air pollutant management methods हैं, वो यूज़ करके भी एयर की पोल्यूशन को हम कंट्रोल करते हैं। तो सोर्स करेक्शन मेथड्स क्या हैं कि जो फॉर्मेशन ऑफ पोल्यूटेंट्स होता है या एमिशंस जो होते हैं पोल्यूटेंट्स का, उनको मिनिमाइज करते हैं एट सोर्स लेवल, जहाँ से निकल रहा होता है वहीं पर हम पोल्यूशन को कंट्रोल करते हैं। कुछ ये मेथड है सोर्स लेवल पर जिसको हम यूज़ करते हैं, जिनको उनमें एक आता है सब्सटीट्यूशन ऑफ रॉ मटेरियल्स, जो मटेरियल एज ए फ्यूल हम यूज़ करते हैं जहाँ से पोल्यूटेंट निकलते हैं जा, तो वहाँ पर जो मटेरियल होता है उसकी जगह पर अगर कोई पोर ग्रेड है, पोर ग्रेड अगर ग्रेड है उसको हम प्योर ग्रेड जो है में कन्वर्ट करते हैं। एग्जाम्पल है जैसे कि लो सल्फर फ्यूल, जैसे कि अगर कोयले की बात करते हैं, कोल की बात करते हैं, और अगर उसमें सल्फर कंटेंट कम है तो उसको प्रेफर करना चाहिए as compare to more sulphur जो कंटेंट होगा, क्योंकि सल्फर जितना कम होगा कोयले में उतना ही वो जो क्या होगा, पोल्यूटेंट्स ने उतने ही जो है कम रिलीज होंगे। तो low sulphur coal is always preferred over the high sulphur content. उसके अलावा क्या है मॉडिफिकेशन प्रोसेस, सोर्स लेवल पर ही दूसरी बात है कि मटेरियल के अलावा जो है कुछ प्रोसेस जो यूज़ करते हैं हम सोर्स लेवल पर उनको ही मॉडिफाई कर सकते हैं। जैसे जो एग्जिस्टिंग प्रोसेस है उनको मॉडिफाई इट प्रोसेस को मॉडिफाई कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल है कि coal is washed before pulverisation, जो कोल को क्या किया जाता है जब क्रश किया जाता है तो यूज़ करने से पहले, ताकि उसको क्या है बिल्कुल क्रश करके उसकी मिक्सचर बनाई जाती है या पल्वराइज किया जाता है, उसके मेथड को बोलते हैं पल्वराइजेशन। तो उसमें क्या है अगर कोल जो है वो ड्राई होगा ड्राई होगा तो फिर लॉट ऑफ ऐश जो है वो निकलेगी, उसकी इमिशन होगी, तो एयर क्या होगी, उससे पोल्यूटेंट होगी उस ऐश से। लेकिन अगर उसी कोल को हम वॉश करेंगे, वेट करेंगे, गीला करेंगे, तो क्या होगा कि इस तरह की ऐश जो है वो नहीं निकलेगी। तो हम प्रोसेस को मॉडिफाई करके भी जो है एयर को पोल्यूशन को जो है Air Pollution को कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा मॉडिफिकेशन ऑफ एग्जिस्टिंग इक्विपमेंट्स और इक्विपमेंट्स अल्ट्रेशन, जो हम इक्विपमेंट यूज़ करते हैं, जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं, हैं उनको भी मॉडिफिकेशन करके भी हम जो है Air Pollution को कंट्रोल में ला सकते हैं, कर सकते हैं। It can be achieved by the modification of existing techniques. इसको कैसे कर सकते हैं, जो टेक्निक्स हम यूज़ कर रहे हैं उनकी मॉडिफिकेशन करके। जैसे smoke, carbon monoxide fumes can be reduce if open hearth furnace are replaced with control basic oxygen furnace और इलेक्ट्रिक फर्नेस। कुछ इस तरह के फर्नेस हम यूज़ करते हैं कंबशन करने के लिए जो फ्यूल को, तो जिसमें कि जब ओपनिंग करते हैं तो चिमनी से वगैरह से सीधा-सीधा जो है कार्बन डाइऑक्साइड, स्मोक और बाकी जो गैसेज हैं वो निकलती हैं जो कि एयर को पोल्यूट करती हैं। उसकी जगह अगर हम ओपन वाले फर्नेस के अलावा बगैर अगर हम क्या करें, बेसिक फर्नेस, ऑक्सीजन फर्नेस या इलेक्ट्रिक फर्नेस अगर यूज़ करें तो उस इस मेथड से भी हम क्या है Air Pollution को कंट्रोल कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कि हम पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये क्या है ओपन हर्थ फर्नेस है जिसमें कि ये जो है कंबशन हो रही है और उसके बाद जो है डायरेक्ट चिमनी से जो है ये गैसेस निकल रही हैं एयर में, सीधा सीधा रिलीज़ हो रही हैं, ये देख पा रहे हैं हम चिमनी से। तो इसकी वजह से क्या होता है कि डायरेक्ट जो है एयर पोल्यूट हो रही है। इसकी जगह अगर हम क्या करें, इलेक्ट्रिक फर्नेस या बेसिक ऑक्सीजन फर्नेस यूज़ करेंगे तो वो क्लोज्ड होगा और यहाँ से कोई किसी तरह की जो है गैसेस डायरेक्टली जो है एयर में रिलीज़ नहीं होंगी। तो इस मेथड्स के थ्रू भी हम क्या है एयर सोर्स लेवल पर जो है वो पोल्यूशन, Air Pollution को कंट्रोल में कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा क्या है मेंटेनेंस ऑफ इक्विपमेंट्स, जो इक्विपमेंट्स यूज़ करते हैं हम अब जो है जहाँ से Air Pollution निकलती है उनकी मेंटेनेंस करके भी हम क्या है जो है Air Pollution को कम कर सकते हैं, उसको कंट्रोल कर सकते हैं, मेंटेन उसकी जो है मैनेजमेंट कर सकते हैं। अब जैसे कि हम पुरानी गाड़ियाँ चलाते हैं और पुराने इंजन यूज़ करते हैं तो उसकी वजह से जो है ज़्यादा गैसेस जो हैं वो पोल्यूटेड गैसेस निकलती हैं, ज़्यादा रिलीज़ होती हैं, जबकि जो न्यू इंजन वगैरह हैं वो कम गैसेस रिलीज़ करते हैं। तो इस तरीके से जो इक्विपमेंट्स हैं उनकी जो है मेंटेन करके भी, और अगर अच्छे इंजन अच्छे तरीके से मेंटेन किए होंगे, गाड़ी अच्छे तरीके से अगर वो सर्विस होगी तो फिर Air Pollution कम होती है। तो इसी तरीके से उसको एग्जांपल से ही क्या है जो लीकेज ऑफ डक्ट्स हैं, डक्ट से अगर किसी तरह की गैस लीकेज हो रही है उनको चेक कर सकते हैं, रोक सकते हैं, पाइप्स को चेक कर सकते हैं, वाल्व्स, पंप्स वगैरह जो भी यूज़ करते हैं ने इस इनको चेक करके रूटीन चेकअप, सील्स और गैस्केट्स चेक करके हम जो है Air Pollution को कंट्रोल कर सकते हैं।
In the short reduction at source level achieved by the process of modification. तो हम ये बात कह सकते हैं कि सोर्स लेवल पे जो हम Air Pollution को कंट्रोल करते हैं वो किसके थ्रू, एक तो मॉडिफाई करके, चाहे उसके लिए मटेरियल जो, जो कंबस्टिबल मटेरियल को मॉडिफाई करके ये कर सकते हैं, और जो इक्विपमेंट है उनको मॉडिफाई करके, और जो प्रोसेस हैं चाहे मटेरियल सब्स्टिट्यूशन हो, डिज़ाइन अपग्रेडेशन हो या मेंटेनेंस वगैरह करके जो है सोर्स लेवल पर हम जो है Air Pollution को कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट है पोल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट्स। तो अब कुछ ऐसे इक्विपमेंट्स, कुछ डिवाइसेस होती हैं जो कि हेल्प करती हैं पोल्यूशन को कंट्रोल करने में। तो समटाइम जो pollution control at source level पे जो है वो पूरे तरीके से पॉसिबल नहीं हो पाता, तो तब हम इस तरह के कुछ इक्विपमेंट यूज़ करते हैं, फिर पोल्यूशन को, Air Pollution को कंट्रोल करते हैं। तो इंस्टॉलिंग पोल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट जो है वो क्या करते हैं, पोल्यूटेंट्स को रिमूव करते हैं, और जो कि मेन गैस होती है वहाँ से जो है गैस से जो पोल्यूटेंट्स होंगे उनको रिमूव कर देते हैं ये इक्विपमेंट्स। तो पोल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट जो है जनरली जो है क्लासीफाई करते हैं into control devices for particulate contaminants. ऐसे क्योंकि ये पोल्यूटेंट्स के लेवल के हिसाब से, उनके टाइप्स के हिसाब से जो है ये इक्विपमेंट्स होते हैं। तो एक ऐसे डिवाइसेस होते हैं जो कि particulatematter जो होता है एयर में, जो गैसेस में होते हैं, उनको रिमूव करता है, और दूसरे कुछ डिवाइसेस ऐसे होते हैं जो गैसेस कंटेमिनेंट्स को रिमूव करते हैं। और तो हमारा जो इसमें टॉपिक में जो है ज़्यादा फोकस particulate contaminants जो होते हैं उनको रिमूव करने का इसमें रहेगा। Control devices for particulate contaminants. तो अब हम वन बाय वन जो, अ, कंट्रोल डिवाइसेस यूज़ होती हैं particulatematter को जो Air Pollution में होते हैं, जो गैसेस में स्पेशली जो particulatematter होता है उसको रिमूव करने के लिए कुछ मेथड और डिवाइसेस यूज़ होती हैं, वन बाय वन हम पढ़ेंगे। तो इसमें पहला आता है ग्रेविटेशनल सेटलिंग चैम्बर। तो ग्रेविटेशनल के नाम से ही है कि जो ग्रेविटी है वो अपनी तरफ, जब अर्थ की ग्रेविटी है जैसे कि वो फोर्स है एक जो कि अपनी तरफ खींचती है, तो उस तरीके से ग्रेविटी का यूज़ करके जो है एक सेटलिंग जो चैम्बर है उस मेथड के थ्रू जो है ये, जो डिवाइस काम करती है। तो इसमें क्या है, removal of particles exceeding 50 micrometer in size. तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट ये है कि इसमें जो particulatematter ऐसे जिनका साइज़ बड़ा होता है, लगभग 50 माइक्रोमीटर इन साइज़ होता है, जो पोल्यूटेड गैसेस में का हिस्से होते हैं ये particulatematter, उनको रिमूव करने के लिए ग्रेविटेशनल चैम्बर जो है वो यूज़ किया जाता है। ये हम देख पा रहे हैं इसमें। तो device consist of huge rectangular chambers. तो इस तरीके से ये डिवाइस होती है, रेक्टेंगुलर चैम्बर की तरह होती है ये, ये, अ, जो कि हम देख रहे हैं इस इमेज में। तो gas stream polluted with particulate is allowed to enter from one end. तो इसमें क्या करते हैं, गैस स्ट्रीम्स को, जो कि जैसे ये गैस है जो कि पोल्यूटेंट गैस है जिसमें particulatematter है, कंटेमिनेटेड विद particulatematter, उसको क्या किया जाता है, यहाँ से जो है एंटर किया जाता है, किया जाता है इस गैस को जहाँ से एंटर होती है इसको बोलते हैं इनलेट। इनलेट से एंटर होती है गैस, और the horizontal velocity of the gas stream is kept low about 0.3 metre per second in order to give sufficient time for the particle to settle by gravity. इसमें जो इम्पोर्टेंट एक चीज़ और की जाती है, एक तो इन साइज़ बड़ा होता है, 50 माइक्रोमीटर इन साइज़ होता है। दूसरे नंबर पर जो गैस की स्पीड होती है, जो कि ये जो कंटेमिनेटेड गैस होती है particulatematter के साथ, उसकी स्पीड भी बड़ी कम होती है ताकि वो आराम से उसमें जो पार्टिकुलेट्स हैं वो सेटल हो सके नीचे by the influence of gravity के इन्फ्लुएंस के थ्रू। तो उसमें स्पीड होती है लगभग 0.3 मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ से जब एंटर करेगी तो ये जो हम देख पा रहे हैं ये हॉरिजॉन्टल ट्रेज हैं, ये वाली ये क्या है, हॉरिजॉन्टल ट्रेज हैं जो हम देख पा रहे हैं। तो इनमें क्या है, जब जैसे ये एयर जाएगी यहाँ से तो जो एयर तो आगे जाती जाएगी, लेकिन वो लाइट एंड वेट होगी, जो उसके particulatematter होंगे एयर में वो नीचे क्या है सेटल होते जाएँगे। इस इन ट्रेज के ऊपर जो है वो, अ, सेटल होते जाएँगे। ये डिफरेंट ट्रेज हम देख पा रहे हैं। और बाकी जो क्या है ये ग्रेविटी, ग्रेविटेशनल सेटलिंग चैम्बर है इसको बोलते हैं। ये जो है हॉपर है, ये सारा जो स्पेस है ये नीचे, और ये हैं हॉरिजॉन्टल ट्रेज, हॉरिजॉन्टल ये ट्रेज हैं। तो अब क्या है कि जब एयर जो है contaminated with particulatematter enter करेगी, उसकी स्पीड कम होगी, तो जो लार्ज साइज particulatematter होंगे वो नीचे सेटल हो जाएँगे, और एयर यहाँ से क्या होगी, जो बाकी एयर होगी प्योर एयर होगी, जो कि जिसमें particulatematter सेटल हो गए होंगे, अलग हो गए होंगे, सेपरेट हो गए होंगे, तो वो फिर क्लीन एयर जो है पूरे तरीके से क्लीन तो नहीं होगी, लेकिन जो है जो लार्ज साइज particulatematter होंगे वो यहीं पर सेपरेट हो जाएँगे, तो फिर ये बाकी जो एयर है वो रिमूव कर दी जाएगी फ्रॉम द आउटलेट से, बाहर यहाँ से चली जाएगी। तो effluent gas with lower concentration of larger diameter जो particulatematter होंगे उनके साथ ये जो है जिसमें particulatematter बहुत कम हो रह जाएँगे, बड़े साइज़ के सेपरेट हो जाएँगे, फिर वो गैस यहाँ से बाहर चली जाती है। तो इसको बोलते हैं ग्रेविटेशनल सेटलिंग चैम्बर। नेक्स्ट आता है साइक्लोन सेपरेटर। तो साइक्लोन सेपरेटर्स कौन से होते हैं? इसमें सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो है वो काम करती है। एक होती है सेंट्रीपीटल फोर्स और दूसरी होती है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। सेंट्रीपीटल फोर्स कौन सी होती है? जैसे ये अगर हम देख रहे हैं तो अगर इनर इनसाइड अंदर की तरफ अगर मूवमेंट हो रही है किसी पार्टिकल की, तो वो हवा की किसी चीज़ की भी, तो वो क्या होगी, सेंट्रीपीटल फोर्स होगी अंदर की तरफ। और अगर क्या है फोर्स बाहर की तरफ लगी हुई है, बाहर की तरफ लगेगी तो उसको बोलेंगे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो इसमें जो काम करती है साइक्लोन सेपरेटर में वो है सेंट्रीफ्यूगल, बाहर की तरफ फोर्स लगी होती है, जो कि हम देख पा रहे हैं जब एयर डस्टी एयर एंटर करेगी तो ये बाहर की तरफ, इसकी वॉल की तरफ इधर इधर इस तरीके से जो है बाहर की तरफ जो है फोर्स लगी होती है। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो यूटिलाइज़ की जाती है साइक्लोन सेपरेटर में, ताकि जो पार्टिकुलेट जो मैटर है उसको पोल्यूटेड गैस से सेपरेट किया जा सके। तो इसमें क्या करते हैं, जो साइक्लोन की एफिशिएंसी जो होती है वो 90% से जो है ज़्यादा होती है।
और फॉर द पार्टिकल कौन से, जो कि 10 माइक्रोमीटर के साइज़ के अगर पार्टिकल particulatematter होंगे उनके लिए लगभग 90% जो एफिशिएंसी है, रिमूवल एफिशिएंसी होती है साइक्लोन सेपरेटर की। तो इसमें होता क्या है, जो डस्ट लेडन गैस एंटर करती है टेंजेंशियली, यहाँ पर डस्टी गैस कि वो जो है रिमूव कर टेंजेंशियली की थोड़ा सा इस तरीके से, सीधा नहीं, इस तरीके से जो है वो एंटर करेगी गैस टेंजेंशियली, जो जिसमें डस्ट होगी, particulatematter होंगे, ऐसी पोल्यूटेंट गैस को एंटर करेंगे और जैसे वो करेगी यहाँ पर टकराएगी वॉल से, फिर यहाँ से, फिर ऐसे कर करके जो है वो मूव करेगी नीचे की तरफ, तो रिसीव ए रोटेटिंग मोशन। तो जैसे ही वो टेंजेंशियली करेगी, एंटर करेगी जिसमें particulatematter होंगे, तो वो रोटेटिंग मोशन उसको मिल जाएगा और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगी उस पर, बाहर की तरफ जो है वो फोर्स लगी होगी, टू which, due to विच इसकी वजह से जो particulatematter हैं, जब बाहर, बाहर की तरफ फोर्स लगी होगी तो जो particulatematter हैं वो उसकी वाल के साथ टकराएँगे, thrown to the cyclone wall. ये साइक्लोन का जो देख रहे हैं स्ट्रक्चर, इसकी वाल की तरफ जो है वो टकराएँगे ऐसे, तो क्या होगा, तो क्लीन गैस, इसके बाद क्या होगा, जो particulatematter है वो नीचे की तरफ सेटल होते जाएँगे और जो क्लीन गैस है, the clean gas remove from the opening at the top, clean gas जो है वो ऊपर टॉप से जो है जिसमें particulatematter रिमूव हो गए होंगे वो बाहर चली जाएगी, वाइल द जो डस्ट पार्टिकल्स हैं are collected at the bottom of storage hopper. इसमें जो डस्ट पार्टिकल्स होंगे वो क्या होंगे, एक कंटेनर होगा, हॉपर हो गया कंटेनर, स्टोरेज जो कंटेनर होगा नीचे, वहाँ पर ड्यू टू ग्रेविटी के कारण जो है वो वॉल से टकराएँगे और जो हैवी पार्टिकल्स होंगे वो क्या वो नीचे की तरफ सेटल होंगे, डस्ट सॉरी डस्ट पार्टिकल जो है वो नीचे सेटल हो जाएँगे और क्लीन एयर जो है वो ऊपर से जो आउटलेट से बाहर चली जाएगी। तो इसमें देख रहे हैं कि डस्टी गैस, ये इनर वोर्टेक्स, और अगर इस पिक्चर में हम देखेंगे तो ये इनर वोर्टेक्स है जहाँ से क्लीन एयर जो है इनर वोर्टेक्स से जाकर ऊपर की तरफ जा रही है, आउटर वोर्टेक्स में जो है पार्टिकुलेट जो ये से भरी हुई ये गैस है जो पोल्यूटेंट गैस टकरा रही है और इसके पार्टिकल पार्टिकुलेट जो है यहाँ से वाल से टकराते हुए ग्रेविटी के थ्रू जो है वो नीचे की तरफ सेटल हो रहे हैं हॉपर में, नीचे कंटेनर में। तो इसको बोलते हैं कॉन, और यह है आउटलेट ट्यूब, और जो गैस एंटर करती है पोल्यूटेंट डस्टी गैस वो टेंजेंशियली जो है इस तरीके से एंटर करती है और फिर उसको रोटेटरी मोशन मिल जाता है और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इसमें काम करती है। तो इसकी एफिशिएंसी अपने पड़ी 90% होती है और particulatematter लगभग टेन, टेन माइक्रोमीटर के होते हैं जो कि सेटल होते हैं। फैब्रिक फिल्टर्स जिनको हम बैग होस फिल्टर भी कहते हैं, ये airpollutioncontrol equipment हैं जो कि यूज़ करते हैं फैब्रिक फिल्टर्स को। कपड़े के जो है फिल्टर यूज़ होते हैं इसमें, जिसको हम बैग होस भी कहते हैं। इसमें क्या होता है, जो बैग होस में ये क्या करते हैं, लॉन्ग सिलेंड्रिकल बैग्स और ट्यूब्स होती हैं। जैसे ये हम देख पा रहे हैं, ये लॉन्ग सिलेंड्रिकल ट्यूब है, ये भी क्या जैसे ट्यूब है, तो ये यूज़ होती हैं। तो इसमें जो डस्ट लेडन पार्टिकल, अ, लास्ट पार्टिकल लेडन से भरी हुई या पार्टिकुलर कंटेमिनेटेड एयर जो है वो एंटर करती है है बैग होस में थ्रू हॉपर और डायरेक्टेड होती है toward the bag hose compartment. तो ये जो जगह है, ये वाला एरिया, यहाँ पर जो है कंटेमिनेटेड एयर जो है वो आती है, एंटर करती है, इसको बोलते हैं बैग होस कंपार्टमेंट इस एरिया को। और जो particulatematter होते हैं वो ट्रैप हो जाते हैं इन बैग होस में, और जो क्लीन एयर है वो टॉप में से बाहर निकल जाती है, क्लीन एयर बाहर निकल जाती है और particulatematter जो है इसमें ट्रैप कर जाते हैं। तो इस मेथड के थ्रू हम particulate matter of size 1 micrometer के साइज़ के जो particulatematter होते हैं उनको हम रिमूव कर सकते हैं, जिसमें कि जो इनमें जो है ट्रैप हो जाते हैं particulate matter up to 1 micrometer size के, और क्लीन एयर जो है यहाँ से बाहर चली जाती है। तो इस मेथड को बोलते हैं फैब्रिक फिल्टर मेथड। तो इसमें देख रहे हैं डर्टी एयर अंदर आ रही है, ये क्लीन एयर बाहर जा रही है, और ये फिल्टर बैग्स हैं जो कि इस मेथड में। इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर्स, ये बहुत ही एक रिकमेंडेड और एफिशिएंट मेथड है डस्ट को रिमूव करने के लिए। तो इसमें 99.9% जो है डस्ट रिमूव हो जाती है इस इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर मेथड से। ये एक एफिशिएंट मेथड होता है जो एयर कंटेमिनेट होती है particulatematter से, उसको क्लीन करने के लिए। तो it removes particle by putting electric charge. इस मेथड में क्या किया जाता है, किया जाता है कि हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक चार्ज जो है वो यूज़ करते हैं ताकि हम पार्टिकल्स जो होते हैं particulatematter उनको रिमूव करें। इसमें क्या होता है कि then attracting them to electrode of opposite charge. इसमें क्या होता है, जो पार्टिकुलेट होते हैं वो खासकर नेगेटिव चार्ज के होते हैं, वो जो इलेक्ट्रोड होता है उसको हम जो है पॉजिटिव चार्ज देते हैं, तो अपोजिट चार्ज जो है वो क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, और इस तरीके से उस मेथड के थ्रू जो है वो इसी वजह से इसका नाम इलेक्ट्रोस्टैटिक, तो उस मेथड से इसको हम क्या करते हैं, particulatematter को रिमूव करते हैं, क्योंकि हमें पता है कि पॉजिटिव और नेगेटिव जो हैं जब अपोजिट चार्ज होते हैं जो वो क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, जबकि अगर पॉजिटिव पॉजिटिव और नेगेटिव नेगेटिव जो लाइक चार्जेस होते हैं वो रिपेल करते हैं। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर जो है मोस्ट कॉमनली यूज्ड मेथड है रिमूव करने के लिए, किसको, डस्ट को रिमूव करने के लिए, फ्लाई ऐश को करने के लिए, रिमूव करने के लिए, एस्बेस्टस फाइबर्स को, लेड सॉल्ट्स वगैरह जो हैं इनको रिमूव करने के लिए ये बहुत ही एफिशिएंट मेथड माना जाता है इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर मेथड जो। इस मेथड में हम क्या करते हैं, जो pollutants होते हैं उनको पास कर कराते हैं from the positive and negative charge electrodes. तो जो प्लेट्स होती हैं है पॉजिटिव और नेगेटिव, उनके बीच में से जो है हम क्या करते हैं, pollutants को पास करवाते हैं। तो इसमें क्या होता है, the dust particle pick up the negative charge. यहाँ पर हम देख पा रहे हैं इस पिक्चर में कि ये inlet of air, polluted air, ये पोल्यूटेड एयर जो है जिसका क्या होगा, नेगेटिव चार्ज होगा, इसके ऊपर क्या होगा, नेगेटिव चार्ज होगा, वो एंटर करेगी, करती है जब, and collect on the accumulation of plate with the positive charge. क्या होगा कि कम्युनिटी में पॉजिटिव। अब क्या है कि यहाँ से जो है ये हम पावर सप्लाई देते हैं, बैटरी देख पा रहे हैं फिफ्टी किलो वाट की, तो यहाँ से ये वायर है जो कि नीचे लटकी हुई है और इस वायर पर क्या है नेगेटिव चार्ज आ जाता है, इस पर क्या आ गया नेगेटिव चार्ज। और यहाँ पर जो इलेक्ट्रोड्स हैं इस पर जो कनेक्टेड हैं वो पॉजिटिव चार्ज है, ये वॉल ये क्या है पॉजिटिव चार्ज है। अब जब नेगेटिव चार्ज डस्ट पार्टिकल आएगी वो सीधी क्या है कि इस, ये नेगेटिव चार्ज है तो ये पॉजिटिव चार्ज की तरफ अट्रैक्ट होगी, तो यहाँ इकट्ठी होगी। हम देख पा रहे हैं यहाँ पर बहुत सारी ये डस्ट पार्टिकल इधर उधर वॉल की तरफ इकट्ठी हो गई है, ये हम देख पा रहे हैं। और यहाँ भी अब जब इलेक्ट्रिक फील्ड दी हुई है तो ये क्या है, ये पॉजिटिव चार्ज हो गए हैं इलेक्ट्रोड्स, और ये बीच वाला क्या हो गया नेगेटिव चार्ज हो गए हैं इनमें। तो अब जब नेगेटिव चार्ज डस्ट अंदर आएगी तो पॉजिटिव चार्ज की तरफ जाएगी और अट्रैक्ट होगी इधर भी और एकमुलेट होगी, इकट्ठी होगी। तो इसको बोलते हैं हम it it works on corona discharge phenomena के ऊपर काम करती है। जब हम डायरेक्ट करंट डीसी करंट को अप्लाई करते हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस होती है। Due to this electric field particles जो हैं नेगेटिव चार्ज वो अट्रैक्ट होते हैं toward the positive charge collectors. ये जो पॉजिटिव चार्ज कलेक्टर की तरफ हो गए हैं, अट्रैक्ट हुए हैं। इस, इस मेथड के थ्रू क्या करते हैं हम, जो particulates of one micrometre और स्मॉल जो हैं वो रिमूव किए जाते हैं डर्टी एयर से, कंटेमिनेटेड एयर से। इसकी एफिशिएंसी है जैसे कि पहले बड़ा 99.9% जो है एफिशिएंट है ये मेथड, जो electrostaticprecipitator मेथड है। तो इसमें जो अब इकट्ठा कर देते हैं और जब चार्ज को हम डिस्चार्ज करते हैं इस एरिया को पूरे को, जब चार्ज हटा देते हैं तो ये डस्ट पार्टिकल जो इकट्ठे हुए होते हैं इधर इधर वॉल्स के साथ, ये नीचे आ जाते हैं और ये आउटलेट ऑफ डस्ट पार्टिकल जहाँ इकट्ठे हो जाते हैं तो कलेक्टेड फिर डस्ट ये यहाँ से इकट्ठी होती है, रिमूव कर दी जाती है और जो क्लीन एयर है वो यहाँ से आउटलेट से बाहर चली जाती है। तो इस तरीके से इस ये मेथड है, ये जो यूज़ किया जाता है ये बहुत ही एफिशिएंट 99.9% जो है एफिशिएंट मेथड माना जाता है डस्ट को रिमूव करने के लिए। और इसके जो साइज़ होता है particulatematter का वन माइक्रोमीटर और उससे जो स्मॉल होगा उसको रिमूव करते हैं हम। वेट कलेक्टर्स और स्क्रबर्स, इस मेथड में क्या करते हैं हम, जो पार्टिकुलेट कंटेमिनेट्स होते हैं उनको पोल्यूटेड गैस स्ट्रीम से जो है रिमूव किया जाता है by using the liquid droplets. तो इसमें लिक्विड जो खासकर जो वाटर है उसको इस्तेमाल करके जो particulatematter होते हैं उनको क्या किया जाता है, रिमूव किया जाता है। तो इसमें जो डस्ट पार्टिकल होते हैं वो वाटर के साथ लिक्विड ड्रॉपलेट के साथ मिक्स हो जाते हैं और फिर उनको आसानी से हम रिमूव कर सकते हैं। जो कॉमन मेथड यूज़ होते हैं इसमें वो वेट स्क्रबर्स में, उसमें है स्प्रे टावर, वेंचुरी स्क्रबर और साइक्लोन स्क्रबर। तो इसमें सबसे पहले देख पा रहे हैं हम स्प्रे टावर। तो स्प्रे टावर जो है क्या होता है, ये जो हम पिक्चर में देख पा रहे हैं ये स्प्रे टावर है। तो इसमें क्या है कि water is introduce into spray tower. Water जो है स्प्रे टावर में इंट्रोड्यूस किया जाता है बाई स्प्रे नोजल। तो अगर हम ये पिक्चर देखें तो ये स्प्रे नोजल है और इसमें क्या है, वाटर को इंट्रोड्यूस किया गया है। तो जब वाटर को हम स्प्रे नोजल के थ्रू इंट्रोड्यूस करते हैं इसमें, और जो डर्टी एयर है, जो एयर ऐसी जो कंटेमिनेटेड विद particulatematter है, वो यहाँ से एंटर करती है, और जब ये डस्ट पार्टिकल के साथ जो है particulatematter के साथ एयर एंटर करती है, ये ऊपर की तरफ ऐसे जाती है, इंट्रोड्यूस की जाती है, और वाटर की डायरेक्शन क्या नीचे की तरफ होती है। तो जो particulatematter है वाटर के साथ मिक्स होता है वो नीचे की तरफ बैठ जाता है और क्लीन एयर जो है वो बाहर चली जाती है। तो इसमें हम ये देख रहे हैं कि as the polluted gas flows upward, जैसे ही पोल्यूटेड गैस जो देखी हमने ऊपर की तरफ फ्लो करेगी, जब पार्टिकुलेट जो मैटर होंगे पोल्यूटेड एयर में वो कोलाइड करेंगे वाटर ड्रॉपलेट्स के साथ, तो वो स्प्रे डाउनवर्ड हो, हो जाएँगे। जो वाटर ड्रॉपलेट होगा जिसको स्प्रे करेंगे नीचे की तरफ, तो वो क्या करेगा, particulatematter के साथ वाटर कोलाइड करेगा, और जो कि स्प्रे नोजल से हमने वाटर को स्प्रे किया होगा वो कोलाइड करेगा, और फिर जो particulatematter होंगे वो उस वाटर के साथ मिक्स होने के बाद नीचे बैठ जाएँगे, और under the influence of gravitation force, क्योंकि वहाँ ग्रेविटेशन फोर्स लगी होती है, तो लिक्विड ड्रॉपलेट्स जो हैं वो जब वाटर को के साथ जो particulatematter जो है मिक्स होंगे तो उनका साइज़ भी क्या है, उनका वेट बढ़ जाएगा, और लिक्विड ड्रॉपलेट जो हैं उनमें particulatematter भी आ जाएँगे, वो नीचे बॉटम में सेटल डाउन हो जाएँगे। तो इस पिक्चर में जैसे कि हमने देखा, जैसे डर्टी एयर ये आएगी नोज़ल के थ्रू जब स्प्रे करेंगे तो ये मिक्स हो जाएँगे particulatematter जो है उसके साथ, और वो नीचे बैठ जाएँगे, उनका वज़न भी बढ़ जाएगा, वेट बढ़ जाएगा, और ग्रेविटेशन के इन्फ्लुएंस में आएँगे, वो नीचे बैठ जाएँगे, यहाँ से बाहर चलेंगे जाएँगे आउटलेट से, और बाकी जो क्लीन एयर है वो यहाँ से स्प्रे टावर, इसको बोलते हैं स्प्रे टावर, यहाँ से क्लीन एयर, क्लीन एयर जो है वो बाहर चली जाएगी। वेंचुरी स्क्रबर, इस मेथड में जो पार्टिकल जिनका साइज 0.5 टू 5 माइक्रोमीटर होता है और वो एसोसिएट होते हैं विद स्मोक एंड फ्यूम्स, उनको इफेक्टिवली जो है रिमूव किया जाता है। इसमें, इसमें जो ये वेंचुरी स्क्रब होता, स्क्रबर होता है, ये वेंचुरी शेप्ड थ्रॉट सेक्शन होती है, जैसे इस तरह का होता है ये वेंचुरी शेप्ड थ्रॉट सेक्शन। और इसमें क्या है, जो गैस, जो पोल्यूटेड गैस होती है उसको पास किया जाता है downward through the throat at the velocity of 60 to 80 metre पर सेकेंड। जैसे अगर इसकी हम फिगर देखेंगे तो ये हो गया थ्रॉट, थ्रॉट के थ्रू 60 टू 80 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से जो है डाउनवर्ड जो है एयर को पास किया जाता है, और इसमें वाटर को भी इंजेक्ट किया जाता है ऊपर की तरफ, ऐसे वाटर को जो है इंजेक्ट किया जाता है हाई स्पीड के साथ, और वाटर को एटमाइज किया जाता है। एटमाइज में कि वाटर जो लिक्विड वाटर होता है उसको लिक्विड ड्रॉपलेट में जो है चेंज किया जाता है। जैसे कि हम यहाँ देख रहे हैं कि जो कोर्स वाटर स्ट्रीम जो है इंजेक्ट किया जाता है ऊपर की तरफ, अपवर्ड की तरफ, into the throat where it gets atomized, और वाटर क्या होता है वो ऑटोमाइज हो जाता है, लिक्विड ड्रॉपलेट वाटर जो है वो चेंज होता है इनटू वाटर ड्रॉपलेट में चेंज होता है और ये हाई वेलोसिटी के साथ इसको इंजेक्ट किया जाता है। तो ये लिक्विड जो ड्रॉपलेट होता है वाटर का कोलाइड करता है particulatematter के साथ, जब एयर को एंटर करते हैं उसमें particulatematter होते हैं, डस्ट पार्टिकल, वो कोलाइड करते हैं तो वाटर के साथ वो मिक्स होते हैं, particulatematter इनकारपोरेटेड हो जाते हैं, तो पार्टिकल्स गेट इंट्रैप्ड, इंट्रैप्ड होते हैं। वो ड्रॉपलेट जो है नीचे जो उसकी क्या होता है कि उसका वेट बढ़ जाता है और वो ग्रेविटी की इन्फ्लुएंस में जो है वो नीचे बैठ जाता है, फॉल डाउन होता है और जिसको बाद में हम रिमूव कर देते हैं। It has, it also remove soluble gaseous contaminants. तो कुछ सोल्यूबल जो गैसेस कंटेमिनेंट्स हैं, थोड़ा एफिशिएंट मेथड होता है जिसमें कि गैसेस जो कंटेमिनेंट्स होते हैं वो भी रिमूव होते हैं इस मेथड के थ्रू। तो हम देख पा रहे हैं कि जो है इसमें लिक्विड वाटर जो होता है थ्रॉट्स में जो है वाटर ड्रॉपलेट को इस तरीके से किया जाता है जिसमें कि वाटर जो है एटमाइज होता है, ड्रॉपलेट में चेंज होता है और डर्टी गैस जो particulatematter के साथ कंटेमिनेट होती है वो यहाँ से ऐसे नीचे आती है और जब कोलाइड करते हैं तो फिर जो डस्ट पार्टिकल जो होता है वो जब particulatematter होता है वो, अ, वाटर के साथ क्या है मिक्स हो जाता है और फिर वो हाई उसका जो है वेट बढ़ जाता है और नीचे बैठ जाता है। तो ये जो ड्रॉपलेट होता है, जो डस्ट पार्टिकल होता है, particulatematter, वो वाटर के साथ मिक्स होता है और यहाँ बैठ जाता है, नीचे सेटल हो जाता है और यहाँ से फिर रिमूव कर दिया जाता है थ्रू ये ड्रेन के थ्रू आता है और यहाँ से रिमूव कर लेते हैं। और जो क्लीन एयर होती है जो कि ड्रॉपलेट से अलग हो जाती है वो फिर यहाँ से गैस आउटलेट से बाहर चली जाती है। ये इनलेट है और ये आउटलेट है, इसको बोलते हैं venturi, uh, scrubber. Cyclone scrubber, dry, dry cyclone chamber जो होते हैं उनको कन्वर्ट किया जाता है इनटू वेट साइक्लोन स्क्रबर में। तो इसको कैसे करते हैं? By inserting high pressure spray nozzle. High pressure spray जो वाटर को, लिक्विड को स्प्रे करते हैं वो फिट किए जाते हैं at various places within the dry chamber के अंदर बहुत सारी जगह पर स्प्रे नोजल लगाए गए जाते हैं, फिट किए जाते हैं। ये हाई प्रेशर जो स्प्रे नोजल्स होते हैं ये जनरेट करते हैं फाइन स्प्रे, काफ़ी जो स्प्रे को जनरेट करते हैं और इसकी वजह से जो particulatematter होता है वो मिक्स हो जाता है विद लिक्विड, खासकर जो है वाटर के साथ, जो पोल्यूटेड गैस के जो particulatematter होते हैं उनके साथ मिक्स हो जाता है। इसमें एक चीज़ और होती है कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो है वो बनती है जब एयर को हम इंसर्ट करते हैं ऐसे चैम्बर में ऐसे, तो ये ऐसे करके सेंट्रीफ्यूगल जो कि बाहर की तरफ इसका जो है फोर्स होती है वो, अ, जनरेट होती है। और जब इसमें नोज़ल के थ्रू, स्प्रे नोज़ल के थ्रू वाटर को जब हम स्प्रे करते हैं तो जो वॉल्स के ऊपर जो डस्ट पार्टिकल जब ये जो एयर होती है particulatematter की के साथ कंटेमिनेटेड वो आती है तो ये पानी के साथ मिक्स हो जाते हैं particulatematter और फिर नीचे जाकर सेटल हो जाते हैं ये। तो ये इसमें हम फिगर में यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये एक साइक्लोन स्क्रबर है जिसमें एयर को जो है क्या करते हैं टेंजेंशियली सीधे नहीं है, मतलब इसको फोर्सफुली जो है एंटर किया जाता है। जब अंदर आती है तो इसमें सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है और इस तरीके से मूव करती है। जबकि जहाँ से वाटर इनलेट है, वाटर यहाँ से क्या है अंदर आता है और यहाँ पर स्प्रे नोज़ल लगाए हुए हैं बहुत सारे इधर इधर, तो ये पानी को स्प्रे करते हैं पार इस वाल के साथ, इस वाल के साथ। तो जो अब एयर अंदर आती है तो ये सेंट्रीफ्यूगल के साथ ये वाल इस वाल पे लगती है और यहाँ पर वाटर भी होता है, तो वाटर के साथ ये जो particulatematter हैं ये क्या है मिक्सअप हो जाते हैं और फिर जो है यहाँ आउटलेट से जो है वाटर के साथ जो है particulatematter बाहर चले जाते हैं और जो क्लीन एयर है वो यहाँ ऊपर से बाहर चली जाती है। ये होता है साइक्लोन स्क्रबर में। Control devices for gaseous pollutants. Gaseous pollutants को रिमूव करने के लिए बहुत सारे मेथड्स और टेक्निक्स यूज़ की जाती हैं। उनमें एक है एब्जॉर्प्शन, एड्जॉर्प्शन, कंडेंसेशन, इंसिनरेशन जो है डिफरेंट मेथड्स हैं जो कि यूज़ किए जाते हैं गैसियस पोल्यूटेंट्स को रिमूव करने के लिए। इनको वन बाय वन हम पढ़ेंगे। उसमें सबसे पहले मेथड आता है अब्जॉर्प्शन। तो अब्जॉर्प्शन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि गैसियस पोल्यूटेंट जो है वो डिज़ोल्व हो जाते हैं इन लिक्विड। तो गैसियस पोल्यूटेंट पूरे तरीके से डिज़ोल्व मिक्स हो जाते हैं, उस प्रोसेस को बोलते हैं absorption. Water is generally used as an absorbent liquid. तो इसमें जो अब्जॉर्बेंट लिक्विड यूज़ किया जाता है जनरली वो है वाटर है। गैस स्ट्रीम जो है पास की जाती है थ्रू लिक्विड के थ्रू और फिर जो है गैसियस पोल्यूटेंट जो हैं वो अब्जॉर्ब हो जाते हैं, मिक्स हो जाते हैं विद the liquid के साथ। मेन टाइप्स ऑफ गैस जो अब्जॉर्प्शन इक्विपमेंट्स हैं वो इंक्लूड हैं spray tower, packed column, spray chambers, venturi scrubbers, packed towers, plate towers. ये सारे के सारे इक्विपमेंट हैं जो कि अब्जॉर्प्शन में क्या करते हैं, यूज़ होते हैं। तो इनकी जो रिमूवल एफिशिएंसी होती है अब्जॉर्प्शन की वो 95% होती है। तो ये क्या करते हैं, इसमें एक जो चीज़ हो सकती है कि ये Air Pollution को तो रिमूव करने के लिए यूज़ किया जाता है, लेकिन इसकी वजह से जो वाटर जिसके साथ हम ट्रीट करेंगे वाटर पोल्यूशन की प्रॉब्लम जो है वो होती है। ये भी एक मेथड इसमें जो है ड्रॉबैक है। एड्जॉर्प्शन, तो एड्जॉर्प्शन क्या होता है, ये सरफेस फिनोमेना होता है जिसमें गैस या लिक्विड मॉलिक्यूल जो होता है वो एडहेर चिपक जाता है, जब अब्जॉर्ब हो जाता है सरफेस ऑफ सॉलिड एड्जॉर्बेंट। कोई भी सॉलिड मैटर होगा उसके सरफेस पर जो है लिक्विड हो या गैस हो वो सरफेस के ऊपर आकर अटैच हो जाएगा, उसके अंदर मिक्स नहीं होगा। उस प्रोसेस को बोलते हैं एड्जॉर्प्शन। तो सम ऑफ द एड्जॉर्बेंट जो हैं कॉमनली जो इसको यूज़ किया जाता है Air Pollution control के लिए वो है activated carbon, activated alumina, activated जो है, इसके अलावा सिलिका जेल एटसेट्रा जो हैं ये कॉमन एड्जॉर्बेंट यूज़ किए जाते हैं Air Pollution को कंट्रोल करने के लिए। इसके अलावा फिजिकल एड्जॉर्प्शन क्या होता है, condenses with the release of heat. जो कंडेंस करते हैं हीट को रिलीज करके, तो उसके थ्रू जो है फिजिकल एड्जॉर्प्शन होती है। और केमिकल एड्जॉर्प्शन की जाती है भाई केमिकल बॉन्ड के थ्रू। तो ये एड्जॉर्प्शन हम क्लियरली देख पा रहे हैं और डिफरेंस भी देख पा रहे हैं एड्जॉर्प्शन क्या होता है और अब्जॉर्प्शन क्या होता है इस पिक्चर में। तो ये क्या है, जिसकी सरफेस के ऊपर कोई चीज़ अटैच होती है वो एड्जॉर्बेंट होता है, और जो अटैच होता है सरफेस पर उसको बोलते हैं एड्जॉर्बेट। तो एड्जॉर्बेट जो है वो एड्जॉर्बेंट की सरफेस पर आकर अटैच हो जाता है, अंदर मिक्स नहीं होता। इस प्रोसेस को बोलते हैं एड्जॉर्प्शन, सरफेस के ऊपर अटैच हो जाना। जबकि एब्जॉर्प्शन में क्या है, पूरे तरीके से कंज्यूम हो जाता है, मिक्स हो जाता है, अंदर है, सरफेस के ऊपर नहीं है। कंडेंसेशन, कंडेंसेशन में क्या करते हैं, जो गैस होती है या वेपर होता है उसको कन्वर्ट करते हैं इनटू लिक्विड फॉर्म में। तो इसमें कंडेंसेशन ऑफ गैस और वेपर को लिक्विड में जब कन्वर्ट करते हैं तो उसमें क्या करेंगे, एक तो क्या कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, या तो टेम्परेचर को कम करके लोअरिंग द टेम्परेचर और इंक्रीजिंग द प्रेशर, प्रेशर बढ़ाएंगे या टेम्परेचर को कम करेंगे उस मटेरियल का, उस गैस का, तो वो कंडेंस हो जाएगी, वो लिक्विड में चेंज हो जाएगी। इसकी रिमूवल एफिशिएंसी होती है लगभग 50 टू 95%। जब एयर पोल्यूटेंट को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, गैसेस पोल्यूटेंट को रिमूव करते हैं, तो इसकी एफिशिएंसी जब कंडेंसेशन से करते हैं तो 50 टू 95% तक की एफिशिएंसी होती है। तो इसमें एक होता है कंटैक्ट कंडेंसर, जिसमें क्या करते हैं, गैस कंटैक्ट होती है कोल्ड लिक्विड के साथ। दूसरा होता है सरफेस कंडेंसर, इसमें क्या होता है, गैस कंटैक्ट होती है विद कूल सरफेसिस के साथ। तो ये इसका है। नेक्स्ट जो आता है वो होता है इंसनरेशन प्रोसेस, या कंबस्शन के थ्रू भी जो है हम जो गैसेस ऐसी जिसमें कि कोई कंबस्टिबल सब्सटेंस है जैसे पोल्यूटेंट है वो उसको रिमूव कर सकते हैं by the process of incineration और कंबस्शन जिसको बोलते हैं हम। तो इसमें जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होंगे खासकर जिसने जिनके थ्रू जो है एयर कंटेमिनेट अगर होगी तो उनको जलाकर हम कंबस्शन करके जो है क्या कर सकते हैं, गैसेस उनको रिमूव कर सकते हैं जो पोल्यूटेंट्स हैं उनको, गैसेस पोल्यूटेंट को। तो combustion in the presence of oxygen, लेकिन इंसनरेशन में होता क्या है कि कंबशन की जाती है लेकिन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन और एयर की प्रेजेंस में एट टेम्परेचर 1000 डिग्री के आसपास टेम्परेचर जो होता है उतनी डिग्री पर प्रेजेंस ऑफ एयर में जो कंबशन की जाती है उसको बोलते हैं इंसनरेशन। तो जिसमें करते हैं जिस फर्नेस के अंदर उसको बोलते हैं इंसनरेटर। तो प्रोसेस को बोलते हैं इंसनरेशन। तो it is the combustion of gas containing combustible material. तो इसमें क्या है कि ऐसे तो सॉलिड वेस्ट को कम करने के लिए इंसनरेशन प्रोसेस यूज़ किया जाता है, लेकिन ऐसी गैस जिस जो कि कंटेमिनेटेड है विद कुछ जो कंबस्टिबल मैटर के साथ, तो उसको भी इस मेथड के थ्रू जो है वो रिमूव किया जाता है कुछ ऑर्गेनिक मैटर वगैरह को गैस की से। तो इसके अलावा जो है हम डिफ्यूज़न कर सकते हैं ऑफ पोल्यूटेंट इन एयर। अब किसी इंडस्ट्रीज़ के थ्रू कहीं से जो है पोल्यूटेंट, पोल्यूटेंट गैस जो है ऐड हो रही है इनटू एयर में, एटमॉस्फेयर में, लेकिन उसको हम क्या कर सकते हैं, डिफ्यूज़ करके भी जो है Air Pollution कम कर सकते हैं। उसके लिए क्या करना होता है, हमें इसको अचीव कर सकते हैं बाय यूजिंग टॉल स्टैक। बड़ी बड़ी अगर लंबी, लंबी जो है हाई हाइट की जो है अगर चिमनी हम लगाएंगे तो जो पोल्यूटेड गैसेज हैं ऊपर जाएंगी और ऊपर जाकर काफ़ी जो है वो मिक्स अप हो जाएंगी, स्प्रेड करेंगी, दूर चली जाएंगी, डिफ्यूज़ हो जाएंगी। लेकिन अगर यही चिमनी नहीं लगाएंगे तो यहाँ नीचे ही एयर क्या जो होगी स्टेगनेंट हो जाएगी, खड़ी हो जाएगी, नीचे ही रहेगी, जिसकी वजह से जो हेल्थ होगी लोगों की जो उस एरिया में रहते होंगे उनको भी इफ़ेक्ट पड़ेगा और इसके अलावा जो है वेदर वहाँ पर क्लाइमेट उस सब चीज़ों पर इफ़ेक्ट पड़ेगा। तो टॉल स्टैक के थ्रू है जो है हम पोल्यूशन पोल्यूटेंट जो गैसेस होती हैं उनको डिफ्यूज़ कर सकते हैं, जिसकी वजह से फिर जो है वो एयर आसानी से मिक्सिंग भी हो जाती है और वो, वो रिमूव भी हो जाती हैं। जितनी हाइट हाइट पर होंगी तो फिर हवा चल रही होती है ऊपर तो फिर वो डिफ्यूज़ हो जाती है। इस मेथड से भी Air Pollution को फिर हम कम कर सकते हैं। इसके अलावा जो मेथड है Air Pollution को कम करने के लिए कि वेजिटेशन, तो हम बहुत सारे प्लांट्स हैं, हम प्लांटेशन कर सकते हैं और कुछ बहुत सारे प्लांट्स हैं जो कि खास करके जो पोल्यूटेंट गैसेस होती हैं उनको रिमूव करने में मदद करते हैं, तो ये भी Air Pollution को कंट्रोल करने में मदद करते हैं। जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड है, उसको रिमूव करने के लिए फाइकस वेरीगाटा या फेसियोलस वल्गैरिस जो है वो माना जाता है कि अच्छा प्लांट होता है जो कि कार्बन मोनोऑक्साइड को ऑब्जर्व करता है। इसके अलावा नाइट्रोजन ऑक्साइड्स को जो है स्पीसीज पाइनस की, क्वार्कस की, जेनिपर्स जो हैं ये नाइट्रोजन ऑक्साइड्स को ऑब्जर्व करते हैं एफिशिएंटली। सल्फर डाइऑक्साइड को अल्फाल्फा प्लांट्स हैं जो कि आसानी से इसको ऑब्जर्व करता है। इसके अलावा फॉर्म एल्डिहाइड को ड्रेकेना जो है, ड्रेसेना प्लांट है वो जो है आसानी से ऑब्जर्व कर लेता है। तो कुछ प्लांट्स भी ऐसे हैं जो कि स्पेसिफिक जो वेजिटेशन होती है, स्पेसिफिक तरह के जो पोल्यूटेंट्स होते हैं उनको रिमूव करने में मदद करते हैं कुछ प्लांट स्पीशीज़। इसी तरीके से जो है जोनिंग के थ्रू भी जो है हम Air Pollution को कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि कोई सेपरेट एरिया सेलेक्ट करेंगे इंडस्ट्रीज़ के लिए जो कि रेजिडेंशियल एरिया से दूर होगा, क्योंकि रेजिडेंशियल एरिया में के पास अगर इंडस्ट्रीज़ लगाएंगे तो वो बहुत सारी वहाँ पर पोल्यूशन होंगी तो लोगों की हेल्थ पर इफेक्ट पड़ेगा। तो जोनिंग करके भी हम Air Pollution को जो है कम भी कर, कर सकते हैं, कंट्रोल भी कर सकते हैं और लोगों की हेल्थ वगैरह और उनको भी जो है उस पर असर ज़्यादा नहीं पड़ता। तो जोनिंग करते हैं, कर सकते हैं। Other air pollution control methods, तो जैसे कि कोई non conventional source of energy use करके, जैसे कि solar energy, tidal energy, wind energy जो है अगर हम यूज़ करेंगे तो इससे एक तो फ्यूल भी नहीं लगेगा, एयर कोई जो है पोल्यूटेंट गैसेस भी रिलीज़ नहीं होंगी। इंस्टेड ऑफ अगर हम पेट्रोलियम, कोल वगैरह यूज़ करते हैं तो वहाँ से गैसेस निकलती हैं, हैं जो कि एयर को पोल्यूट करती हैं। तो उनकी जगह अगर हम सोलर एनर्जी यूज़ करें, विंड एनर्जी करें, तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट भी होती हैं और किसी तरह का पोल्यूशन भी काज नहीं करती। इसके अलावा पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम जैसे कि मेट्रो ट्रेन है, अगर बड़े शहर में रहते हैं और उसको हम यूज़ करते हैं instead of personal vehicle use करने के बजाय, तो उसकी वजह से एक तो जो फ्यूल भी बचेगा, रिसोर्स बचेंगे और साथ में पोल्यूशन भी नहीं होगा और हम जो है ट्रैफिक जैम में भी नहीं फंसेंगे।
इसके अलावा जो ऑटोमोबाइल्स हैं, गाड़ियाँ हैं, आजकल उनके साथ क्या फिट होता है, एग्जॉस्ट एमिशंस वगैरह कंट्रोल इक्विपमेंट्स भी फिट होते हैं जो कि Air Pollution को कंट्रोल करने में मदद करते हैं। इनमें ट्यूनिंग ऑफ जो engines, use of stratified charge engine without catalytic converter और इसके अलावा fitting of thermo reactor to exhaust pipe वगैरह जो हैं, ये हेल्प करते हैं Air Pollution को कंट्रोल करने में। Collection of vapours with activated charcoal भी जो है हेल्प करता है Air Pollution कंट्रोल में। यूज़ ऑफ फिल्टर्स के थ्रू भी हम Air Pollution को कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा हमने कुछ लेजिस्लेटिव मेजर लॉज भी बनाए हैं, जैसे कि Air Pollution एक्ट जो air, air control and pollution act 1981 में बनाया है, है जो कि Air Pollution को कंट्रोल करने में मदद करता है। इसके अलावा हमने इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 भी उसके बाद बनाया है। तो हमें अवेयरनेस के थ्रू, एजुकेशन के थ्रू जो है अगर मासिस को करते हैं, सोसाइटी को करते हैं, उसके थ्रू भी जो है काफ़ी हद तक जो है Air Pollution कंट्रोल हम कर सकते हैं, उसको अचीव कर सकते हैं। तो this is all about the topic control and management of air pollution. Thank you.